नमस्कार विद्यार्थियों, मैं हूं शुभम कुमार और SPPI Online में आपको फिर से एक सजेशन देने आया हूं। आशा है कि आप लोगों की बोर्ड परीक्षा बहुत ही अच्छी गई होगी और बहुत ही अच्छे स्कोर कर रहे होंगे आप लोग। कितना आप लोगों का अनुमान है ये आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखकर बताएं। लेकिन हम जो आज बताने आए हैं ये है बोर्ड परीक्षा और रिजल्ट के बीच में जो गैप होता है, उस गैप में आपको क्या करना चाहिए। ये समय बहुत इंपॉर्टेंट है और इतना इम्पोर्टेंट है कि मान लीजिए कि ये टेंथ जो है एक एक वहाँ स्टेशन है जहाँ से बहुत सारे रास्ते खुलते हैं। एक बस स्टैंड पे आप खड़े हैं जहाँ से दिल्ली, बम्बई, कलकत्ता, पंजाब, मतलब देश के विभिन्न कोनों में जाने के लिए आपको बस मिलती है। लेकिन समय ये है कि आप यहाँ पे कितना देर इंतज़ार करते हैं और इस इंतज़ार का आपको क्या फ़ायदा मिल रहा है। तो ये जो टाइम है इंतज़ार के टाइम में, इसका सदुपयोग हम कैसे करें, इसको लेकर के आज की टॉपिक है। तो हम लोग चर्चा करेंगे, जिसको ये चीज़ जानना है तो हम डायरेक्टली ये नहीं बताएंगे कि आपको यही चीज़ करना चाहिए। आप अपने अनुसार से खुद निर्णय ले पाएंगे इस वीडियो के बाद कि हमको क्या करना है, क्योंकि दुनिया में डिफरेंट डिफरेंट टाइप के लोग हैं, डिफरेंट डिफरेंट सोचन शक्ति के लोग लोग हैं। तो सबके लिए अपना अपना हम ऐसे इसमें सजेशन दे देंगे। आप पूरा वीडियो देखिएगा तो आपको लगेगा कि हमें क्या करना चाहिए, हम किस टाइप में आते हैं। तो ये चीज़ें हम बताने वाले हैं। एक डेढ़ महीना के अंदर आपको क्या करना चाहिए और आपको कहाँ पहुँचना पहुँचना है, इसको इस टाइम का सदुपयोग कैसे करेंगे। आइए देखते हैं। परीक्षा के बाद रिजल्ट में आने में हमें लगता है कि 30 दिन, पिछले दो सालों से देख रहे हैं, 30 दिन से 35 दिन में रिजल्ट दे दे रहा है बिहार बोर्ड। तो इस बार भी अनुमान है कि एक से डेढ़ महीना के बीच आपका रिजल्ट आ जाएगा। उसके बाद आप लोग अलग अलग सब्जेक्ट स्ट्रीम में जाएंगे। हम इस पर एक अलग से वीडियो लेकर के आएंगे कि आपको कौन सा विषय चुनना चाहिए। ठीक है, ये एक बहुत महत्वपूर्ण सवाल है, इस पर हम अलग से वीडियो बनाएंगे। लेकिन पहले ये ज़रूरी है कि आप इस एक या डेढ़ महीने के दरमियान क्या करेंगे। तो पहला जो बहुत तरह के जो विद्यार्थी होते हैं, ये कैसे कैसे प्लान होता है। तो एक तरह का जो विद्यार्थी होता है जिसको पढ़ना बहुत भारी लगता है, मतलब उसको लगता है कि पढ़ना बहुत बोरिंग है, बेकार है, पढ़ के क्या होगा। तो ये लोग सोचते हैं, सुकून का सांस लेते हैं, लगता है ओह एग्ज़ाम ख़त्म हो गया, अब ना मौज करना है लाइफ में, और कुछ तो है नहीं। और वैसे भी गार्जियंस भी बता के रखे होते हैं कि बेटा टेंथ पास कर लो, उसके बाद तो मज़े ही मज़े हैं। कितना मज़ा है ये तो आप आगे जाएंगे तब पता चलेगा, लेकिन फ़िलहाल उसको लगता है कि अब मज़ा है, टेंथ पास करके निकले, एक दिन वहाँ पे अब जहाँ सेंटर है उसके अगल बगल घूमे और उसके बाद गांव आ गए। गांव आके उसका प्लान क्या होता है, पहला काम होता है घूमना। देखिए इस घूमना में दो तरह के घूमना है। एक लोग होंगे इसमें, दो तरह के लोग होंगे। एक वो होंगे जो बाहर शहर जाएंगे घूमने, और या तो नानी गांव जाएंगे या फूफा गांव जाएंगे या जिसका जो प्यारा है वहाँ जाएंगे समय बिताने के लिए छुट्टी। दूसरा है वो लोग जो या तो दिल्ली जाएंगे, मुंबई जाएंगे, या उनके रिश्तेदार जहाँ रहते हैं, पिताजी जहाँ रहते हैं, भाई जहाँ रहते हैं, वहाँ जाएंगे, उनके यहाँ घूमने जाएंगे अलग अलग शहरों में। ठीक है, तो इस टाइप के विद्यार्थी जिनको पढ़ाई लिखाई से ज़्यादा इंटरेस्ट नहीं होता वो इस ये सब चीज़ें चुनते हैं। मैं ये नहीं कह रहा कि जो पढ़ने लिखने वाले विद्यार्थी हैं वो नहीं चुन सकते हैं, ये भी ज़रूरी है कितना ज़रूरी है इस पर हम डिस्कस करेंगे। और, और विद्यार्थी होते हैं जिसको इससे लगता है कि परीक्षा देके आ गए, अब गाँव में कुछ करना नहीं है, क्रिकेट खेलो दिन भर, खाओ और सोए रहो। गार्जियंस भी कुछ नहीं कहता क्योंकि आपका रिजल्ट आने वाला होता है। जब तक रिजल्ट नहीं आ जाए तब तक जो सुख है ना वो अपरम, एकदम दुलारू रहेंगे आप। लेकिन जिस दिन रिजल्ट आ गया और रिजल्ट ख़राब हुआ उस दिन के बाद से आपके दुख की घड़ी शुरू हो जाएगी। तो चलिए इस समय में जितना जिसका रिजल्ट ख़राब होने वाला है वो इस टाइम में जितना मौज लेना है आप ले सकते हैं, ठीक। दूसरा, जो थोड़ा सा पढ़ने को लेकर के गंभीर होते हैं वो क्या चुनते हैं कि हमको पढ़ाई करना है। तो वो क्या करते हैं, पढ़ाई के नाम पर वो चुनते हैं कि हम इस डेढ़ महीना में क्या कर लें। आजकल बहुत एक फैशन हो गया है कंप्यूटर, कंप्यूटर कोर्स कर लेंगे ये लोग, ज्वाइन कर लेंगे। दूसरा क्या कर लेंगे, इंग्लिश स्पोकन। देखिए अंग्रेजी हम लोगों के लिए एक सपना की तरह है, है ना, स्पोकन। हम लोगों को लगता है कि अंग्रेजी सीख लेना वाह, उसके बाद तो क्या इंप्रेशन होता है। और कंप्यूटर आज का ज़रूरत है, आप लोग गार्जियन को कन्विंस भी कर लेते हैं और सीखने चले भी जाते हैं। होता क्या है, कुछ नहीं। अब दूसरा है कंप्यूटर कोर्स। तो कंप्यूटर कोर्स जो चुनते हैं, आ, ये मान लीजिए इनको लगता है कि हम तीन एक डेढ़ महीने में कंप्यूटर सीख लेंगे, उसके बाद ठीक है। दरअसल ये कंप्यूटर ये बेकार की चीज़ें हैं। आप कहेंगे सर कंप्यूटर के युग में आप कंप्यूटर सीखना बेकार की चीज़ें बता रहे हैं, कैसे बता रहा हूँ? कंप्यूटर उसी के लिए सीखना ज़रूरी है जिसके पास अपना कंप्यूटर है, ये जो उसका प्रैक्टिकल में यूज करता है। अगर आप आज सीख लिए और आपका कोई यूज नहीं है, आप आगे जाएंगे और उस कंप्यूटर का कोई यूज़ नहीं है, ज़्यादा से ज़्यादा फिल्म देखेंगे और कुछ करेंगे नहीं। तो फिल्म तो बिना सीखे भी देख सकते हैं, उसके लिए कोई बहुत बड़ा रॉकेट साइंस नहीं है। वो तो ऐसे टिप टाप करते हुए जैसे मोबाइल सीख ले उसी तरह कंप्यूटर सीख लेंगे। जो काम सीखना है कंप्यूटर में उसका अभी आपको काम ही नहीं है, तो ये सीख के कुछ भी होने वाला नहीं है। हाँ, जो मैट्रिक के बाद पढ़ने वाले नहीं हैं, जिनको लगता है कि हम पढ़ाई छोड़ के दिल्ली में या कहीं पे काम नौकरी की तलाश करेंगे, वो सीख सकते हैं, उसके लिए ठीक है कि कंप्यूटर का नॉलेज रहेगा तो हम कहीं काम तलाश कर पाएंगे। दूसरा है अंग्रेजी स्पोकन, ये भी बेकार की चीज़ है, मुंगेरी लाल के हसीन सपने हैं। दरअसल अंग्रेजी स्पोकन ना तब तक आप नहीं सीख पाएंगे जब तक आपके पास क्या होगा कि बातचीत करने वाले दस लोग अंग्रेजी में नहीं हो। आप सीख लीजिए, कोचिंग से आए अंग्रेजी सीख के और गांव में बोल रहे हैं रो हमारा, हाँ ए इधर इधर आवो हो, तो नहीं सीख पाएंगे। उसके लिए एक माहौल चाहिए जहाँ पे आपको बात करने लायक लोग हो, और जहाँ बात करने लायक लोग होगा ना वहाँ पर आपको स्पोकन का ज़रूरत ही नहीं पड़ेगा, यकीन मानिए। अब देखिए जो लोग बंगाल जाते हैं वो बंगला सीख लेते हैं, एक साल रहते रहते सीख जाते हैं। हरियाणा में जो लोग रहते हैं वो हरियाणी सीख जाते हैं। तो अंग्रेजी कौन सी वाला है, अंग्रेजी भी तो भाषा है। आप उस माहौल में रहेंगे तो अपने आप सीख लेंगे, इसके लिए स्पोकन की कोई ज़रूरत नहीं है। तो ये भी कोर्स मेरे हिसाब से बेकार है।
ठीक है, और एक डेढ़ महीना में ये कंप्लीट भी होने वाला नहीं है, ठीक है। तो इस तरह के एक और चीज़ होता है, लोगों को लगता है ना कि वो क्या करते हैं, अभी जैसे टेंथ का परीक्षा हो गया और शहर में कोचिंग स्टार्ट हो गया होगा एलेवेंथ का, तुरंत से एलेवेंथ का कोचिंग स्टार्ट होगा, लोगों को लगा पहले से पढ़ेंगे तो ज़्यादा नॉलेज आ जाएगा। सही बात यह है कि अगर आप साइंस रखते हैं तो एलेवेंथ ट्वेल्थ में, एलेवेंथ में तो खास करके बिहार में मुझे लगता नहीं है कि कहीं आ, क्या कहता है सिलेबस कंप्लीट होता है, तो वो कोचिंग जाके पकड़ लेते हैं। उनको लगता है गांव में रहने से क्या फ़ायदा, दरभंगा दरभंगा में रहेंगे या शहर में रहेंगे जहां आपका नियरेस्ट शहर है, क्योंकि एलेवेंथ ट्वेल्थ में मैक्सिमम लड़के शहर जाते हैं पढ़ने के लिए, तो शहर रहेंगे तो वहाँ पे कोई देखने वाला नहीं रहेगा, अकेले रहेंगे तो मस्ती से रहेंगे। गाँव में तो आठ बजे तक सोते थे तो सोते थे तो पिताजी माताजी उठा देती थी, वहाँ तो कोई टोकने वाला नहीं रहेगा, तो वो इसीलिए वो चीज़ चुनते हैं। और पिताजी समझते हैं अरे बेटा मेरा बड़ी होशियार है, ये तो पढ़ने वाला निकला है ना, तो ये मैं जानता हूँ सब कुछ है, कितना होशियार है आप, तो ये होती है। इन सब चीज़ों के, के का जो है ये होता है कि इस तरह से लोग टाइम पास कर जाते हैं, एक डेढ़ महीना ऐसे ही आपका फटाफट में निकल जाता है, उसके बाद रिजल्ट आता है और रिजल्ट आने के बाद फिर आपकी दुनिया बदल जाती है, है ना। आप क्या चुनते हैं, कैसे करते हैं। तो सबसे बड़ी बात है कि अब आप सोचते होंगे कि सर हम ये सब चीज़ें गलत है तो हमको क्या करना चाहिए। तो सबसे पहली बात, सबसे पहली बात तो है कि आप परीक्षा दे करके आए, पाँच से दस दिन का रेस्ट लें, पाँच, पाँच दिन काफ़ी हो गया, पाँच से छः दिन आपको जहाँ भी घूमना है, नानी गांव, फूफा गांव, मामा गांव, चाचा गांव या दिल्ली बम्बई किसी को जाना है तो सात आठ दस दिन का प्लान बनाएं, घूम घाम के आ जाए घर पे। तो उसको कहते हैं ना कंप्यूटर साइंस के भाषा में कि रिफ्रेश हो जाना, तो वो रिफ्रेश हो जाएगा, जितना जो गंदगी जमा हुआ है, जंग लगा, मतलब पूरा जो है वायरस अटैक हो गया है पढ़ाई का भूत, वो उतर जाएगा कम से कम। तो पाँच दस दिन एकदम मस्ती करें, कोई दिक्कत नहीं। मस्ती करने के बाद आपको सबसे पहले प्लान करना होगा कि हमें आगे क्या करना है, क्योंकि टेंथ तक जो हमने पढ़ा है वो सिर्फ, सिर्फ मनुष्य बनने के लिए पढ़ा है अभी तक कोई, और टेंथ के आगे जो पढ़ेंगे वो पढ़ेंगे कैरियर को लेकर के। कैरियर का मतलब आप जब जीवन बिताते हैं तो उसमें बहुत सारी आवश्यकताएं होती हैं, हम लोग इकोनॉमिक्स में पढ़ चुके हैं इन सब चीज़ों को। तो उस आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए हमें कुछ ना कुछ काम करना होता है, और सभी लोग चाहते हैं कि हम ऐसा काम करें जिसमें ढेर सारा पैसा हो और ढेर सारा आराम हो, लेकिन ऐसा संभव नहीं होता। या तो आपके पास पैसा होगा या तो आपके पास आराम होगा। लेकिन पैसा कमाने के भी बहुत सारे तरीके हैं, उसमें जो अच्छा तरीका है, जो लोग अच्छा मानते हैं, जिसको लगता है कि आराम से जीवन व्यतीत किया जा सके, तो उसको कहते हैं कैरियर। तो वो आपको कहाँ बनाना है, किस क्षेत्र में बनाना है। अब अमूमन टेंथ के बाद सभी का सपना होता है डॉक्टर बने, इंजीनियर बने, आईएएस बन जाएं। तो ये सब देखिए हवाई सपने हैं, ठीक है, दरअसल हवाई सपने हैं कि अचानक से आप, आपको जानकारी नहीं है कि इंजीनियरिंग कैसे हो निकलता है, इंजीनियरिंग में कितने परीक्षा होते हैं, आपको मेडिकल की जानकारी नहीं है, आपको आईएएस की जानकारी नहीं है, और आप निकल लेते हैं कि हमको ये बनना है, मतलब रास्ता पता ही नहीं है और आप उड़ने, उड़ना शुरू कर दिए, भटक जाएंगे, सीधी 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 बात है। तो कोई भी लक्ष्य तय करने से पहले हम इस पर डिस्कस अलग से वीडियो लेकर के आएंगे कि आपको कौन सा सब्जेक्ट चुनना चाहिए, कैसे लक्ष्य चुनना चाहिए। तो कोई भी लक्ष्य चुनने से पहले जो है आपको उसके बारे में जानना चाहिए कि हमको क्या करना है। दूसरी बात, जो आपको रुचि हो, अमूमन तौर पर लोग कहते हैं कि रुचि हो, तो रुचि तो हमको पापड़ खाने में बहुत अच्छा लगता है, हमको रसगुल्ला खाने में बहुत अच्छा लगता है, लेकिन क्या रसगुल्ला से पेट भरेगा? नहीं भरेगा, उस ज़्यादा खाने से पेट खराब हो जाएगा। उसी तरह सब्जेक्ट्स में भी है। तो सब्जेक्ट कैसे चुनना है इस पर हम एक अलग से सेपरेट वीडियो लेकर के आएंगे, उसको भी आप लोग देख, देखिएगा। और उसी के लिए तब तक चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि जब मैं वो वीडियो लेकर के आऊँगा आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा। यहाँ पे बात हम कर रहे हैं कि वो 30 दिन का पीरियड कैसे, तो सबसे पहले आप लक्ष्य तय करिए, एक गोल फिक्स करिए, एक गोल फिक्स करिए कि हमको वहाँ पहुँचना है। मान लीजिए कि किसी ने गोल फिक्स किया कि हमको इंजीनियर बनना है, इंजीनियर बनना है, ठीक है, तो ये गोल फिक्स हो गया। तो और यानी तो गोल फिक्स करना है आपको, इंजीनियर बनना बाद की बात है, आप ये तय करेंगे कि हमको साइंस रखना है। तो मान लीजिए आप साइंस रखने वाले हैं तो आपको उसकी तैयारी अभी से शुरू कर देनी चाहिए। अब कैसे तैयारी शुरू करेंगे, तो आपने फिक्स कर लिया कि हमको साइंस रखना है, तो उसकी तैयारी कैसे शुरू करेंगे? तो आप तैयारी कैसे शुरू कर देंगे कि साइंस का जो आपको नाइन्थ टेंथ का बुक है उसको एक बार फिर से आपको पढ़ना होगा और इंग्लिश पर विशेष ध्यान देना होगा, ठीक है। अंग्रेजी पर उसके अंग्रेजी शब्द जैसे आपका वेग है, तो वेग का क्या होता है अंग्रेजी, वेलोसिटी होता है। तो चूँकि इंग्लिश में ये सब चीज़ें अंग्रेजी में लिखी होंगी इंटर में, तो वहाँ पे आपको दिक्कत नहीं है, इसीलिए ये सब चीज़ें जो है। और एक डिक्शनरी भी आती है, साइंस डिक्शनरी आती है, उसमें तमाम चीज़ों के इंग्लिश वर्ड होते हैं और थ्योरी बढ़िया से पढ़िए उसको। तो इस तरह से आप एक महीना में अगर उसको रिवाइज कर लेंगे ना, तो आपको इंटर में जाते समय साइंस जब आप रखते हैं तो आपको कोई परेशानी नहीं होगी। अगर आपको ये सब चीज़ अच्छा नहीं लगता है तो साइंस चुनना ही नहीं चाहिए, ये तो हम बताएंगे अगले वीडियो में जब आएगा कि कौन सा स्ट्रीम चुनना अच्छा रहेगा। फिलहाल इस टाइम में आप क्या कर सकते हो, उसकी प्रैक्टिस कर सकते हैं। दूसरा जो एक टर्म है कि आपको क्या करना चाहिए, तो एक टर्म है कि हमको जल्दी से आप अपना कैलकुलेशन करेंगे कि आपका इकोनॉमी की स्थिति, मतलब आर्थिक हालात क्या हैं, कितने दिन तक आप पढ़ाई कर सकते हैं, गार्जियन आपके कितने दिन तक सपोर्ट कर सकते हैं पढ़ाई में, क्योंकि एक उम्र के बाद प्रेशर बनने लगता है कि आपको पैसा कमाना चाहिए, गार्जियन की तरफ से प्रेशर बनने लग, लगने लग जाएगा। तो आपको ये तय करना पड़ेगा। अगर आपके पास लंबा टाइम है तब आप ऊपर लेवल के सो, सोचें। अगर आपके पास कम समय है, बहुत कम समय है, मतलब 2 3 4 साल ग्रेजुएशन जाते जाते गार्जियन जवाब देने लग जाएगा, तो आपको छोटा छोटा रास्ता, छोटा छोटा जो है मुकाम तय करके मंजिल तक पहुंचना पड़ेगा। मंजिल आप भले ही बड़े रखिए, लेकिन छोटा छोटा मुकाम आपको तय करना पड़ेगा, क्योंकि आपको अपने संघर्ष, क्योंकि गार्जियन आपको बहुत ज़्यादा तो ऑनर्स तक सपोर्ट करेगा, तो आपको अपने दम पर, अपने पैरों पर खड़े होते हुए आपको पहुंचना पड़ेगा। तो इसके लिए जैसे मान लीजिए कि आप चाहते हैं कि जल्दी से नौकरी लग जाए कोई, तो इसके लिए एक कोर्स आता है। देखिए मार्च या मार्च या अप्रैल में एक फॉर्म आ जाएगा, पोलोटेक्निक, ठीक है, पोलोटेक्निक, ठीक है, और दूसरा है आईटीआई। ये दो कोर्स हैं जो बिहार में बहुत प्रचलित हैं। पॉलिटेक्निक से आप जो है जूनियर इंजीनियर जेई बन सकते हैं, और आईटीआई से आप एक आ, मतलब टेक्निकल जो है जो है टेक्निकल स्किल स्किल मैन बन सकते हैं, ठीक है, एक टेक्निकल पर्सन बन सकते हैं, ठीक है। तो ये दो चीज़ें हैं, इसकी सरकारी में फॉर्म आती है। और सरकारी में देखिए सबसे बेहतरीन बात क्या है, इसकी तैयारी आप कर सकते हैं उस डेढ़ महीना के अंतर्गत, और जब परीक्षा होगा उसमें पास कर जाएंगे तो आपको इसमें एडमिशन मिल जाएगा, ठीक है। पॉलिटेक्निक में और सारा चीज़ होता है, इसमें एक पारामेडिकल डेंटल भी होता है, तो इसमें बहुत सारे डिपार्टमेंट होते हैं। इसकी एक संयुक्त प्रवेश परीक्षा होती है, उसमें साइंस और मैथ से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो और वही क्वेश्चन पूछे जाते हैं जो आपने टेंथ में पढ़ी है, तो आप उसके गाइड ले सकते हैं। और उससे क्या होगा, आपको बाद में अगर आपको साइंस रखना भी होगा तो आप रिवाइज कर सकते हैं, उसी से आपको ये मजबूत हो जाएगा, एकदम साइंस मजबूत हो जाएगा, साइंस पोर्शन। आईटीआई के लिए जो है आपको थोड़ा सा जीके पढ़ना होगा और इसका एक, एक गाइड आता है, वो गाइड लेकर के आप तैयारी करना शुरू करेंगे तो आपकी पढ़ाई जो है कंटिन्यू जारी रहेगी, ठीक है, और पढ़ाई का लिंक नहीं टूटेगा। अगर आप ये डेढ़ महीना सो गए ना तो फिर जो है आपको पढ़ने में मन ही नहीं लगेगा, लगेगा कि कैसा कहाँ आ गए, ठीक है। तो ये दोनों चीज़ों की आप फॉर्म भर सकते हैं। सरकारी कॉलेज से अगर आपको एडमिशन मिल जाता है तो इसमें ज़्यादा पैसा भी नहीं खर्च होता है, तीन से चार हज़ार में निपट जाएगा। ये तो तीन, ये तो तीन साल का कोर्स होता है और ये होता है दो साल का, एक साल का भी होता है। तो दो साल का जो कोर्स होगा इसमें, तो इसमें एक बड़ी चीज़ है, आईटीआई में जब आप डिग्री ले लेते हैं इसमें एक बड़ी चीज़ है। क्या बड़ी चीज़ है? तो इंटर जब करते, बिहार सरकार क्या कह रही है कि आईटीआई जो पास कर ले रहा है उसको इंटर के इक्विवेलेंट डिग्री का वैल्यू दे रहे हैं हम। तो आपको आईटीआई जब आप पास कर लेंगे तो इसमें एक हिंदी का परीक्षा देना पड़ेगा, दो लैंग्वेज सब्जेक्ट का परीक्षा दे दीजिएगा खाली, बिहार बोर्ड जब इंटर की परीक्षा लेगा उसके साथ, और आपको एक आपके जो डिग्री है उसको इंटर के साइंस के डिग्री के बराबर मान्यता दी जाएगी। ये बड़ी बात है। आईटीआई में लोग अस्सी अस्सी परसेंट लाते हैं, इंटर साइंस में अस्सी परसेंट लाना कठिन होता है, तो ये बड़ी बात है। तो आपका दोनों हो जाएगा। इस लेवल पर बहुत सारे जॉब निकलते हैं, तो आप कम उम्र में नौकरी ले सकते हैं। पॉलिटेक्निक में है, इससे इसमें भी बहुत सारे इंजीनियरिंग इंजीनियरिंग डिपार्टमेंट का एक छोटा सा अंग है ये, तो इसमें आप जाएंगे तो इसमें भी बहुत सारे स्कोप है नौकरियों की। पैरामेडिकल डेंटल में जा सकते हैं, लैब टेक्नीशियन में जा सकते हैं, तो उसमें भी बहुत सारे स्कोप्स हैं।
तो इस तरह की चीज़ें आप तैयार कर सकते हैं। अगर आपको आर्ट्स, मान लीजिए कि आपको आर्ट्स में जाना है, यानी कला में, मान लीजिए आपको लग, लगता है कि हमको जनरल कंपटीशन में जाना चाहिए या सबको सपना होता है आईएएस का ही, तो आर्ट्स में जाना है, तो आप क्या करिए, उसका बुक ले आइए, किताब। और किताब लाने से पहले एक बार सिक्स टू टेंथ का, अगर आपको आर्ट्स रखना है तो एक बार आप सिक्स टू टेंथ का एन सी ई आर टी का बुक मंगाइए और उसको पढ़ जाइए एक डेढ़ महीना के अंतर्गत। तो आपको जो है वो आगे जो आर्ट्स पढ़ेंगे आप घर पे बैठ के भी पढ़ेंगे तो आपको कोई परेशानी नहीं होने वाली है। अगर आपको कॉमर्स रखना है तो कॉमर्स रखने के लिए आ, मेरे पास इसके लिए विशेष टिप्स नहीं है, लेकिन आप जो कॉमर्स रखे हुए हैं उनसे पूछ सकते हैं, क्योंकि मैं साइंस बैकग्राउंड से था तो मुझे कॉमर्स के बारे में बहुत ज़्यादा पता नहीं है। कॉमर्स अगर आपको रखना है तो आप इकोनॉमिक्स पढ़ सकते हैं पहले, और किताबें जो है एक दो साहित्यिक किताबें भी पढ़िए आप, कहानी पढ़ सकते हैं, लेकिन पढ़ना ज़रूरी है। पढ़ पढ़ाई को कंटिन्यू रखिए, आदत छूट जाएगा बहुत दिक्कत होगा, ठीक है। तो ये सब चीज़ें आपको उतना नहीं, पाँच पाँच घंटा नहीं पढ़ना है, तीन घंटा ही पढ़िए, चार घंटा ही पढ़िए, लेकिन पढ़िए। तो मैंने यहाँ ये बताया कि ये घूमना भी ज़रूरी है, लेकिन कुछ लिमिटेड समय के लिए। ऐसा नहीं है कि डेढ़ महीना आप घूमते ही रहें, तो पाँच दस दिन आप घूमे फिरे, आराम करें, उसके बाद अपनी पढ़ाई को फिर से कंटिन्यू करना शुरू कर दें, ठीक है। और आप जो है यहाँ पे ये सब चीज़ें जो है पढ़ सकते हैं। बेशक आपको लगता है स्पोकन अगर आपको करना है तो कर सकते हैं, लेकिन इसका कोई बेनिफिट नहीं होगा आपको लाइफ में, क्योंकि आप कोर्स कंप्लीट हो जाएगा और आप बोल ही नहीं पाएंगे, क्योंकि आपके पास वो माहौल नहीं है। हाँ, इंग्लिश ग्रामर का कोचिंग आप ले सकते हैं। ग्रामर के कोचिंग लेने से आपका ग्रामेटिकल पोर्शन के लिए प्रैक्टिकल होना ज़रूरी नहीं है, वो मजबूत हो जाएगा। और कंप्यूटर से तो कोई लेना देना मुझे नहीं लगता है कि अभी है आपको। कंप्यूटर बहुत आसान चीज़ है, आप दो तीन महीना में ऐसे भी सीख सकते हैं, ठीक है। जब ज़रूरत पड़ेगा तो आप सीख सकते हैं। या नहीं तो कोई आपको और सारे कोर्स बहुत सारे होते हैं जो जॉब देने के लिए होते हैं, जैसे कंप्यूटर के एक अलग से कोर्स होता है, सॉफ्टवेयर डिजाइनिंग, बहुत सारे चीज़ें होती है। तो ये सब चीज़ें जो अगर आपको सीखना है, या किसी को म्यूजिक में इंटरेस्ट है तो म्यूजिक में जाना है तो उसके लिए तो आपको अलग से, या किसी को क्रिकेट में इंटरेस्ट है तो क्रिकेट के लिए तो खैर पाँचवा छठा से प्रैक्टिस करना पड़ेगा, अभी तो बहुत लेट हो चुका है, वैसे अभी भी कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं। तो इस तरह की चीज़ें जो है आप अपने पढ़ाई को कंटिन्यू रख करके, ये मैं कहूँगा कि पॉलिटेक्निक और आईटीआई दो चीज़ों की तैयारी आपको एक बार ज़रूर करनी चाहिए। कम से कम इसमें सफलता नहीं मिलेगी तो इंटर में जो साइंस रखना चाह रहे हैं उसके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट, बहुत ही फ़ायदेमंद होगा, और आर्ट्स जो रखना चाह रहे हैं उसके लिए भी बहुत ही फ़ायदेमंद होगा। तो आपको ये समय ऐसे ही नहीं बर्बाद करना चाहिए, आपको इन सब चीज़ों पर फोकस करके एक महीने का समय अपने पिछले जो पढ़े हैं उसको, क्योंकि अब आपके पास प्रेशर नहीं है परीक्षा का, तो आप अच्छा से समझ पाएंगे। आप देखिए परीक्षा के बाद जब आप उसी किताब को पढ़ते हैं तो आपको बहुत आसान लगता है, पहले भारी लगता था, तो अब आप उसको पढ़ सकते हैं, या नहीं तो फिर आपके जो जूनियर हैं उसको पढ़ा सकते हैं, ये भी कर सकते हैं, पढ़ा भी सकते हैं। तो ये एक महीना का समय इस तरह से गुजारिए, और टाइम पास जो है आप खेल कूद कर बर्बाद करेंगे तो आपको बाद में परेशानी हो सकती है।
आपको बाद में लगेगा कि एक महीना समय हमने बर्बाद कर दिया। ठीक है, आपको कौन सा विषय चुनना है, कैसे तय करेंगे इसको, ये इस विषय पर हम अलग से वीडियो लेकर के आएंगे। तब तक आज इतना ही रहने देते हैं। आशा है कि आप लोगों को समझ में आ गया होगा कि एक महीना का टाइम पीरियड आपके लिए कितना इंपॉर्टेंट है और आपको इसके अंतर्गत क्या करना है। और नहीं आया कोई भी क्वेश्चन हो तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें कि सर हमारा ये प्रॉब्लम है, मैं उसमें ज़रूर जवाब दूंगा आप लोगों को। और नहीं तो आप फ़ोन भी कर सकते हैं, मेरा नंबर है, अवार्ड चैनल पर जाएंगे तो। तो इस तरह से मुझे लगता है कि आपको जानकारी मिल गई होगी। तो आज लेते हैं हम विदा, नमस्कार।